हेलो फ्रेंड्स फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है आप सभी स्टूडेंस का 2020-2023 के जितने भी चात्र इस वीडियो को देख रहे हैं 2020-2023 के लिए अभी अभी निव नोडिफिकेसन जारी कर दिया गया है सभी स्टूडेंस के लिए जी हाँ इस वीडियो को पूरा एंड तक दिखेगा आज की इस वीडियो में सारी जनकरी आपको लाइप प्रूप देने वाला हूँ क्योंकि अभी अभी परिच्छा को लेकर एक नए नोडिफिकेसन जारी हो गया है 2020-2023 के चात्रों के लिए ठीक है तो 2020-2023 के जितने भी इस टूड सबसे पहले information provide करा जाता ठीक है तो यहां पर मैं सबसे पहले बात करूंगा फेल देखिए यहां पर क्या बताया जा रहा है यहां पर सबसे पहली बात तो यह है कि बैठेक में भी हां सरकार के सिच्छा विभाग के द्वारा परिच्छा कलेंडर लेकर आने को कहा गया था लेकिन जिसमें जय ब्रकास विष्च्छ विध्याले ने अपना परिच्छा कलेंडर जमा किया जो हाल ही के दिनों में परिच्छा मंडल में पुर्व भी करवाया गया जिहां सुत्रों की माने तो जो परिच्छा कलेंडर जारी हुआ है उसमें लगता है कि केवल असना तक क्रित्य खंड नहीं 20-30 का भी भाग है यहां पर चलिए बात कर लेते हैं 20-30 के स्टुडेंस की तो यहां पर देखिए 28 जिहां दोस्तों यहां पर बता दें कि 28 पर इच्छा सीवकार के जाएंगे जुलाई में 2022 से लेकर जून 2023 तक के लेने की बात कही जारी यहां पर बता द में 2022 को होगा ठीक है यहां पर देखिए 22 अगस्त को जो है एकजाम होगा 20-30 के छात्रों का ठीक है और September 22 September को result प्रकासित किया जाएगा सब स्टूडेंस भ्यास सुन्जिए स्टूडेंस का 22 अगस्त को एकजाम होगा सब स्टूडेंस सुन रहे हैं 22 अगस्त को जो है एक्जाम होगा और 22 सितंबर को रिजल्ट पार्ट वन का प्रकासित किया जाएगा यह सबसे बड़ी इंफर्मेशन यह नया कलेंडर जारी हुआ है सभी स्टूडेंस के लिए ठीक है 20-30 के सभी स्टूडेंस का 22 सितंबर को एक्जाम और 22 सितंबर को रिजल्ट जारी हो जाएगा पार्ट वन का ठीक है तो मतलब यह है कि इसी साल आप लोगों का रिजल्ट भी जारी होगा और इसी साल आपका एक्जाम भी होगा और इसी साल पार्ट टू में एडमीशन भी होगा तो ये सबसे बड़ी information है दोस्तों आपको ये information कासा रहा नीचे message करके जरूर बताईएगा और हाँ हमारी हर वीडियो का notification पाने के लिए चैनल को जरूर subscribe कर लिजेगा क्योंकि हमारी चैनल पर सभी information JP University द्वारा डाला जाता है तो वीडियो को अपने अपने फ्रेंड़ों को share करिये और सभी दोस्तों को बताईए share करके चैनल पर नहीं जरूर subscribe जरूर कर लिजेगा ठीक है